नमस्कार, din bhar ki badi खबरों में आपका स्वागत है। मैं हूं परवीन शेख। आज इस बुलेटिन में बात होगी पुलवामा मामले पर बुरी फंसी मोदी सरकार की, महाराष्ट्र की सियासत में बीजेपी को मिली बड़ी हार की, बात करेंगे बिल्किस मामले पर supreme court के सख्त रुख की, supreme court पहुंचे अतीक अहमद मामले की और जानेंगे कर्नाटक में कैसे बीजेपी को लग रहे हैं झटके पर झटके। और बुलेटिन के आखिर में बात मध्य प्रदेश चुनाव में कांग्रेस के ट्रंप कार्ड की और भी कई बड़ी खबरों से आपको करवाएंगे रूबरू। लेकिन तमाम बड़ी खबरों से पहले एक नजर सुर्खियों पर। दिल्ली के कथित शराब घोटाले मामले में मनीष सिसोदिया की याचिका पर सुनवाई पूरी, 26 अप्रैल को जमानत पर आएगा फैसला। मणिपुर में बीजेपी पर सियासी संकट, दिल्ली पहुंचे कई विधायक, सीएम बदलने की कर रहे हैं मांग। दिल्ली मेयर चुनाव के लिए बीजेपी ने शिखा राय को बनाया उम्मीदवार, शिखा राय ने आज किया नामांकन। गिरावट के साथ बंद हुआ शेयर बाजार, सेंसेक्स एक सौ चौरासी अंक की गिरावट के साथ उनसठ हजार सात सौ सत्ताईस पर हुआ बंद, निफ्टी सैंतालीस अंकों की गिरावट के साथ सत्रह हजार छह सौ साठ अंक पर हुआ बंद। ये तो थी सुर्खियां और अब बात आज की सबसे बड़ी खबर की। पूर्व राज्यपाल सत्यपाल मलिक के खुलासे के बाद से कांग्रेस लगातार बीजेपी सरकार को घेर रही है। आज एक बार फिर कांग्रेस ने कई बड़े सवाल उठाकर मोदी सरकार को मुश्किलों में डाल दिया है। कांग्रेस का साफ कहना है कि आतंकवाद के खिलाफ लड़ने में वो सरकार के साथ है। और क्या कुछ कहा है कांग्रेस ने, देखते हैं ये रिपोर्ट। जम्मू कश्मीर के पूर्व राज्यपाल सत्यपाल मलिक ने db live पर खुलासा किया था कि पुलवामा मामले में सरकार से बड़ी चूक हुई थी। मैंने पीएम को इस बारे में बताया था, लेकिन मुझे उस समय चुप रहने को कहा गया। मलिक के बयान के बाद से ही देश भर में हंगामा मचा हुआ है। सरकार से सवाल पर सवाल पूछे जा रहे हैं कि सुरक्षा चूक के लिए जिम्मेदारी तय क्यों नहीं की गई, किसकी गलती से देश ने अपने 40 जवानों को खोया था। कांग्रेस प्रवक्ता शक्ति सिंह गोहिल ने मीडिया से चर्चा करते हुए कहा, हमारे लिए ये राजनीति का मामला नहीं है, कांग्रेस पार्टी कभी भी सेना पर राजनीति नहीं करती। उन्होंने कहा, जब पुलवामा हुआ तो मीडिया ने राहुल गांधी जी से पूछा कि क्या ये इंटेलिजेंस फेलियर नहीं है, क्या जवानों को हवाई मार्ग से नहीं लाया जा सकता था। राहुल गांधी ने जवानों के परिजनों के प्रति संवेदना जताई, इस घटना के लिए चिंता व्यक्त की, लेकिन कोई राजनीति की बात नहीं की। गोहिल ने कहा कि आज सत्यपाल मलिक ने जो सवाल उठाए हैं, देश उनके जवाब चाहता है। जब भी देश पर मुश्किल आई है, हम हमेशा सरकार के साथ खड़े हुए हैं। गोहिल ने कहा, बीजेपी सरकार के समय रघुनाथ मंदिर को निशाना बनाया गया, अक्षरधाम और संसद निशाना बने, तब भी हम सरकार के साथ खड़े रहे। देश विरोधी तत्वों के खिलाफ लड़ने में सरकार का साथ दिया, हमने राजनीति नहीं की। आज भी हम देश हित के लिए दलगत राजनीति से ऊपर उठकर काम कर रहे हैं। इस दौरान पूर्व भारतीय सेना प्रमुख शंकर रॉय चौधरी ने भी इस मामले में गंभीर सवाल उठाए हैं। चौधरी ने कहा, पीएम मोदी को पुलवामा मामले की जिम्मेदारी लेनी चाहिए, सैनिकों को विमान से ले जाना चाहिए था। अगर सैनिकों ने हवाई यात्रा की होती तो इतने बड़े नुकसान को टाला जा सकता था। तो वहीं यूथ कांग्रेस ने सत्यपाल मलिक के बयान को ट्वीट किया है।
जम्मू कश्मीर के पूर्व राज्यपाल सत्यपाल मलिक का पुलवामा मामले में सनसनीखेज खुलासा देश को स्तब्ध करने वाला है। मलिक ने पीएम से कहा था कि यह आपकी नाकामी थी, पर पीएम ने कहा तुम अभी चुप रहो, और इसी चुप्पी के खिलाफ यूथ कांग्रेस ने विरोध प्रदर्शन किया। कांग्रेस की इस रणनीति से बीजेपी की मुश्किलें बढ़ना तय है। मुश्किलें तो महाराष्ट्र में भी बीजेपी की बढ़ गई हैं। जब से उद्धव ठाकरे की सरकार गई है तब से महाराष्ट्र की सियासत में घमासान मचा है। इस वक्त सत्ता पर काबिज बीजेपी शिंदे गुट अपनी सरकार बचाने के लिए नए-नए हथकंडे अपना रही है। लेकिन आज बीजेपी को उस वक्त बड़ा झटका लगा जब खुद अजीत पवार ने कहा कि उनके बीजेपी में जाने की अटकलें बीजेपी की ही साजिश है। तो कैसे महाराष्ट्र में बीजेपी को मुंह की खानी पड़ी, देखते हैं इस रिपोर्ट में। महाराष्ट्र की सियासत में आज एक नया मोड़ आ गया है। अजीत पवार के बीजेपी में जाने की अटकलें लगाई जा रही थी। इन अटकलों पर खुद एनसीपी नेता अजीत पवार ने विराम लगा दिया है। अजीत पवार के बयान से बीजेपी को बड़ा झटका लगा है। उससे पहले शरद पवार ने भी इन अटकलों पर अपना पक्ष रखा था। बीजेपी और शिंदे गुट के नेताओं की तरफ से बार-बार ये कहा जा रहा था कि अगर अजीत पवार आते हैं तो हम उनका स्वागत करेंगे। इस पर खुद अजीत पवार ने साफ किया है कि मैं कहीं नहीं जा रहा हूं, मेरे बीजेपी में जाने को लेकर जो भी बातें मीडिया में चल रही हैं उनमें कोई भी सच्चाई नहीं है। बीजेपी असल मुद्दों से ध्यान भटकाने के लिए इस तरह की झूठी खबरें फैला रही है। एनसीपी चीफ शरद पवार ने भी अजीत पवार को लेकर जो बातें मीडिया में चल रही हैं उन पर रोक लगाते हुए कहा कि इसमें कोई भी तथ्य नहीं है। फिलहाल अजीत पवार चुनावी संबंधी तैयारियों में व्यस्त हैं, वो बीजेपी में नहीं जा रहे हैं। शरद पवार का ये बयान काफी महत्वपूर्ण है। बीते कई दिनों से अजीत पवार के बीजेपी में शामिल होने की अटकलें चल रही थी। वहीं ये भी दावा किया जा रहा था कि अजीत पवार ने व्यक्तिगत रूप से 40 एनसीपी विधायकों का समर्थन और उनके सिग्नेचर भी हासिल कर लिए हैं। अजीत पवार के कुछ कट्टर समर्थक विधायकों ने यह भी कहा था कि दादा जो भी फैसला लेंगे हम उनके साथ रहेंगे। अब अजीत पवार ने ही अपने बीजेपी में जाने की खबरों को पूरी तरह से खारिज कर दिया है। इससे साफ है कि supreme court में शिंदे गुट के 16 विधायकों को लेकर जो फैसला आने वाला है उससे बीजेपी को अपनी सत्ता जाने का डर सता रहा है, इसलिए वो ऐसी खबरें फैला रही है। महाराष्ट्र में बीजेपी का दांव पूरी तरह से फेल हो गया है। अब बात बिल्किस बानो मामले में supreme court की अहम टिप्पणी की। बिल्किस के साथ हुई नाइंसाफी को लेकर supreme court का रुख काफी सख्त है। कोर्ट ने बिल्किस मामले की सुनवाई करते हुए आरोपियों पर टिप्पणी की है। तो क्या कहा है supreme court ने, देखते हैं इस रिपोर्ट।
बिल्किस बानो मामले की सुनवाई करते हुए supreme court ने तल्ख टिप्पणियां की हैं। दुष्कर्म के 11 आरोपियों को जल्द रिहा किए जाने पर सुनवाई करते हुए कोर्ट ने कहा कि हर बार सुनवाई होने पर एक आरोपी इस अदालत में आएगा और सुनवाई स्थगित करने की मांग करेगा। चार हफ्ते बाद दूसरे आरोपी भी ऐसा ही करेंगे। ऐसे में ये सिलसिला दिसंबर तक चलेगा। हमें इसका बखूबी अंदाजा है।
जस्टिस बीवी नागरत्ना ने ये टिप्पणियाँ आरोपियों के वकील की तरफ से और ज्यादा समय की मांग करने पर की है। तो वहीं बिल्किस बानो की तरफ से पेश हुए अभिषेक मनु सिंघवी ने कहा कि दोषियों के वकील 30 दिन का समय मांग रहे हैं, 1100 पेज पढ़ने का हवाला दे रहे हैं, लेकिन ये सभी दस्तावेज आज के नहीं हैं। कोर्ट ने गुजरात सरकार की तरफ फाइलें नहीं दिखाने पर नाराजगी जताई है। supreme court में पिछले महीने की 28 मार्च को जस्टिस के एम जोसेफ और जस्टिस बीवी नागरत्ना की बेंच ने गुजरात सरकार को आदेश दिया था कि बिल्किस बानो केस में सरकार अगली सुनवाई में तमाम दोषियों को छूट देने वाली रिलेवेंट फाइलों को पेश करेगी। supreme court ने सुनवाई के दौरान कहा कि जिस तरह से ये घटना हुई वो जघन्य था। इस मामले के दोषियों को बड़ी संख्या में पेरोल दिए गए। एक दोषी को 1500 दिन की पेरोल मिली। तो इस बार कोर्ट में बिल्किस की तरफ से पक्ष रख रहे कपिल सिब्बल ने कहा वो धमकियां भी दे रहे थे। 2002 में हुए गोधरा मामले के दौरान बिल्किस बानो से रेप किया गया था और उसके परिवार के लोगों की जान ले ली गई थी। इस मामले में 11 लोगों को सजा सुनाई गई थी, जिन्हें पिछले साल 15 अगस्त के वक्त से पहले रिहा कर दिया गया था। इसके बाद बिल्किस बानो ने 30 नवंबर 2022 को supreme court में याचिका दायर की थी, जिस पर supreme court में सुनवाई चल रही है। कोर्ट का रुख आरोपियों और बीजेपी सरकार को लेकर काफी सख्त है।
supreme court के इस रुख से गुजरात की बीजेपी सरकार सवालों में है। सवालों में तो अतीक अहमद का मामला भी है। विपक्ष इस घटना को लेकर सरकार की मंशा पर सवाल उठा रहा है कि जब पुलिस को ही इंसाफ करना है तो फिर अदालतों की क्या जरूरत है। मामला supreme court तक पहुँच गया है और अब योगी राज के सारे एनकाउंटर सवालों के घेरे में हैं, जिन पर कोर्ट सुनवाई करेगा। पुलिस कस्टडी में किसी की जान चली जाना बड़ी बात है। प्रयागराज में अतीक और अशरफ को मेडिकल के लिए ले जाते वक्त तीन युवकों ने उनकी जान ले ली। इसके बाद से यूपी पुलिस और सरकार दोनों सवालों के घेरे में हैं। विदेशों में भी बीजेपी सरकार की किरकिरी हो रही है। ये मामला अब supreme court तक जा पहुँचा है और कोर्ट इसकी सुनवाई के लिए तैयार हो गया है। इतना ही नहीं, 2017 से उत्तर प्रदेश में अब तक हुए एक सौ तिरासी एनकाउंटरों की जाँच के लिए भी याचिका दायर की गई है। इस याचिका में जाँच के लिए supreme court के रिटायर्ड जज की निगरानी में एक्सपर्ट कमेटी बनाने की मांग की गई है। वकील विशाल तिवारी ने ये याचिका दाखिल की है। इस मामले पर supreme court 24 अप्रैल को सुनवाई करेगा। याचिका में कहा गया है कि अतीक और उसके भाई अशरफ के मामले में जाँच के लिए एक स्वतंत्र समिति का गठन किया जाए। पुलिस हिरासत में इनकी जान लेना लोकतंत्र पर ही सवाल खड़े कर रहा है। जब पुलिस डेयर डेविल्स बन जाती है तो कानून का पूरा शासन समाप्त हो जाता है और पुलिस के खिलाफ लोगों के मन में भय उत्पन्न होता है, जो लोकतंत्र के लिए हानिकारक है, जिससे अपराध भी होते हैं। 24 अप्रैल को इस मामले पर सुनवाई होगी। कोर्ट का इस मामले को लेकर क्या रुख रहता है, अब इस पर सबकी नजरें हैं, क्योंकि इस बार न सिर्फ प्रयागराज मामला बल्कि उन एक सौ तिरासी एनकाउंटर को लेकर भी कोर्ट में सवाल होंगे जो योगी सरकार के कार्यकाल में हुए हैं।
supreme court में योगी सरकार अपने बचाव में क्या कहती है, ये देखना दिलचस्प होगा। दिलचस्प तो कर्नाटक विधानसभा चुनाव हो गया है। कर्नाटक के सियासी घमासान में बीजेपी लगातार बैकफुट पर जा रही है। आज बीजेपी के एक और दिग्गज नेता ने इस्तीफा दे दिया। बीजेपी में टिकट बंटवारे से नाराज विधायक और मंत्री लगातार बीजेपी का दामन छोड़ रहे हैं। तो आज किस नेता ने बीजेपी से किया किनारा, देखते हैं इस रिपोर्ट में।
कर्नाटक विधानसभा चुनाव से पहले सत्ता पर काबिज भारतीय जनता पार्टी को आज एक और बड़ा झटका लगा है। टिकट न मिलने से नाराज अब तक कई नेता बगावत कर पार्टी छोड़ चुके हैं और कांग्रेस का हाथ थाम चुके हैं। बीजेपी छोड़कर दूसरी पार्टी ज्वाइन करने वालों में अब सीवी चंद्रशेखर का नाम भी जुड़ चुका है। सीवी चंद्रशेखर आज बीजेपी छोड़कर जेडीएस में शामिल हो गए। चंद्रशेखर कर्नाटक के कोप्पल विधानसभा क्षेत्र से टिकट की मांग कर रहे थे, लेकिन चंद्रशेखर को टिकट देने की बजाय बीजेपी ने सांसद संगना कराडी की बहू मंजुला अमरेश कराडी को टिकट दे दिया और इस सीट से चुनावी मैदान में उतारा। सीवी चंद्रशेखर 2018 से निर्वाचन क्षेत्र से चुनाव लड़ने के लिए इंतजार कर रहे थे, लेकिन अब जब इस बार उन्हें टिकट नहीं दिया गया तो उन्होंने बीजेपी छोड़ने का फैसला कर लिया। आपको बता दें कि 2018 के कर्नाटक विधानसभा चुनाव में पार्टी ने कोप्पल उम्मीदवार के रूप में उनके नाम की घोषणा की थी, लेकिन आखिरी वक्त में कराड़ी के बेटे अमरेश कराड़ी को बी फॉर्म दे दिया गया था। चंद्रशेखर को उम्मीद थी कि इस बार टिकट मिल जाएगा, लेकिन उनकी सारी उम्मीदों पर तब पानी फिर गया जब बीजेपी ने अपनी तीसरी लिस्ट जारी की, जिसमें उनकी मांग को अनदेखा करते हुए मंजुला के नाम की घोषणा कर दी गई। बीजेपी से टिकट न देने से नाराज चंद्रशेखर ने कहा कि पार्टी के आला कमान ने मुझे टिकट देने का वादा किया था, पार्टी ने एक बार फिर से मुझे धोखा दिया है। पार्टी की कथनी और करनी में कोई रिश्ता नहीं है। इससे परेशान होकर मैं पार्टी की प्राथमिक सदस्यता से इस्तीफा दे दूंगा और निर्दलीय या जेडीएस से चुनाव लड़ूंगा। सोमवार को बीजेपी के कद्दावर नेता जगदीश शेट्टार ने भी कमल का साथ छोड़कर कांग्रेस का हाथ थाम लिया था। बीजेपी में जिस तरीके से इस्तीफों की झड़ी लगी है, उससे साफ है कि दक्षिण में बीजेपी का एकमात्र किला कर्नाटक भी ढहने वाला है।
क्या कर्नाटक में बीजेपी अपनी सत्ता बचा पाएगी? ये इस वक्त का बड़ा सवाल है। सवालों में तो गहलोत और पायलट का रिश्ता भी है। 11 अप्रैल को सचिन पायलट ने जयपुर में एक दिन का अनशन किया था। पायलट ने दावा किया था कि यह अनशन गहलोत सरकार के खिलाफ नहीं है, बल्कि पहले की वसुंधरा सरकार के वक्त हुए भ्रष्टाचार के खिलाफ था। लेकिन अब चुनाव में छह से सात महीने बचे हैं। शायद यही वजह है कि सीएम गहलोत ने पायलट के सभी सवालों का जवाब दे दिया है।
सचिन पायलट ने गहलोत सरकार पर आरोप लगाए थे कि वो वसुंधरा सरकार के समय हुए भ्रष्टाचार की जांच नहीं करा रहे हैं, जिससे जनता के बीच गलत मैसेज जा रहा है। इसे लेकर पायलट ने 11 अप्रैल को जयपुर में एक दिन का अनशन भी किया था। इस अनशन को लेकर कांग्रेस हाईकमान सचिन पायलट से नाराज हुआ। राजस्थान कांग्रेस प्रभारी सुखजिंदर सिंह रंधावा ने कहा कि पायलट पर कार्रवाई की जाएगी। हाँ, उनके सवाल सही हो सकते हैं, उनके जवाब तलाशे जाएंगे। और अब राजस्थान के सीएम अशोक गहलोत ने पायलट के सभी सवालों के जवाब दे दिए हैं।
गहलोत ने अपने जवाब रंधावा के जरिए हाईकमान तक पहुंचा दिए हैं। अशोक गहलोत ने पायलट से उल्टा सवाल किया कि वो भ्रष्टाचार पर चार सालों तक चुप क्यों रहे। पायलट 2018 में सरकार बनने के बाद से डेढ़ साल तक सरकार का हिस्सा रहे, लेकिन उन्होंने कभी भी यह मुद्दा नहीं उठाया, क्योंकि पायलट को भी जानकारी है कि सरकार ने अपनी ओर से हर जरूरी कदम उठाया। जिस खनन आवंटन मामले की बात पायलट ने की, उसे कांग्रेस के दबाव में भाजपा सरकार के दौरान ही रद्द कर दिया गया था। तब कई लीज धारक हाईकोर्ट और supreme court गए। 20 फरवरी 2020 को कोर्ट के आदेश पर तीन वरिष्ठ अधिकारियों की समिति बनाकर समीक्षा कराई गई। इस समिति ने भी आवंटन निरस्त करने की अनुशंसा की। लोकायुक्त जांच और सिफारिश के बाद 55 अफसर कर्मचारियों की जिम्मेदारी तय कर इक्यानवे कार्यवाही की गई। 2009 में भी पहले की वसुंधरा सरकार के कामों की जांच के लिए माथुर आयोग बनाया गया था। हाईकोर्ट ने इसे भंग कर दिया। केस लोकायुक्त को भेजे, लोकायुक्त ने जांच की। वसुंधरा सरकार के 2013 से 2018 के कार्यकाल के आखिरी छह महीने में लिए गए फैसलों की समीक्षा के लिए मंत्रियों की उप समिति बनाई, जिसकी समीक्षा के बाद कई फैसले निरस्त किए गए। गहलोत ने कहा कि पायलट अनशन पर क्यों बैठे, यह समझ से परे है। जिन मुद्दों की वे बात कर रहे हैं उन सभी पर सरकार कार्यवाही कर चुकी है। या तो पायलट को जानकारी नहीं है या फिर वो जनता को गुमराह करने का प्रयास कर रहे हैं।
और बुलेटिन के आखिर में बात मध्य प्रदेश कांग्रेस के एक्शन की। मध्य प्रदेश में जल्द ही विधानसभा चुनाव का बिगुल बज सकता है, जिसे लेकर राजनीतिक दलों ने अपनी कमर कस ली है। कांग्रेस ने सत्ता में वापसी के लिए ऐसी रणनीति बनाई है जिससे बीजेपी बैकफुट पर जा सकती है। जी हां, पार्टी सूबे की सत्ता में आने के लिए अब ट्रंप कार्ड का इस्तेमाल करने जा रही है। तो क्या है रणनीति, देखते हैं इस रिपोर्ट। साल 2023 कांग्रेस के लिए बेहद खास है, क्योंकि इसी साल हिंदी पट्टी के महत्वपूर्ण राज्यों में चुनावी बिगुल बजने जा रहा है, जिसमें मध्य प्रदेश भी है। इसी राज्य में जीत की इबारत लिखने के लिए पार्टी ने पूरा जोर लगा दिया है। जहां वो शिवराज सिंह चौहान को हिलाने की कोशिश में है, तो वहीं दूसरी तरफ हाथ को मजबूत करने के लिए भी जद्दोजहद की जा रही है। इसलिए पार्टी ने बड़ी रणनीति तैयार की है। कांग्रेस ने कहा है कि वो साल के अंत में होने वाले विधानसभा चुनावों के लिए राज्य स्तर के चुनावी घोषणा पत्र के अलावा स्थानीय मुद्दों को हल करने के लिए अलग वचन पत्र लाएगी। दरअसल आज कांग्रेस विधायक तरुण भनोट ने कमलनाथ की अध्यक्षता में घोषणा पत्र मसौदा समिति की बैठक की। इसके बाद उन्होंने कहा कि पार्टी स्थानीय मुद्दों को हल करने के लिए हर जिले के लिए एक अलग वचन पत्र जारी करेगी। अगर पार्टी सत्ता में आती है तो राज्य स्तरीय घोषणा पत्र में किए गए वादों को पूरा करने का काम किया जाएगा। इन घोषणाओं में कमलनाथ की ओर से कई विभिन्न घोषणाएं शामिल होंगी। इनमें पाँच सौ रुपए में रसोई गैस सिलेंडर मुहैया कराना, महिलाओं को पंद्रह सौ रुपए महीने की वित्तीय सहायता और राज्य सरकार के कर्मचारियों के लिए पुरानी पेंशन योजना लागू करना शामिल है। इन चुनावी वादों में कृषि कर्ज की माफी और रियायती बिजली बिल भी शामिल है। पार्टी स्थानीय मुद्दों को हल करने के लिए जिला स्तर पर एक अलग चुनाव घोषणा पत्र भी जारी करेगी। भनोट ने कहा कि लोक कल्याणकारी योजनाओं के अलावा समाज के सभी वर्गों से जुड़ी समस्याएं और वादे भी चुनावी घोषणा पत्र का हिस्सा होंगे। उन्होंने दावा किया है कि कांग्रेस का वचन पत्र आगामी चुनावों में गेम चेंजर साबित होगा।
अब कांग्रेस एमपी में हाथ को ताकत देने के लिए पूरा दम लगा रही है। इसके लिए उसने रणनीति भी तैयार की है। अब देखना होगा कि वो कितनी कारगर साबित होती है। तो आज इस बुलेटिन में बस इतना ही। देखते रहिए db live. नमस्कार।